आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है DHAR ZILE KI CHITTHI। आलेख सुनील सचान, वाचन स्वर प्रशांत सेंगर। पश्चिम मध्य प्रदेश के आदिवासी बाहुल्य धार जिले में आज अक्षय तृतीया पर चारों तरफ विवाह का माहौल है और बड़ी संख्या में सामूहिक विवाह संपन्न कराए जा रहे हैं। इस अवसर पर बाजार भी गुलजार हैं और वहीं जिला प्रशासन ने भी अक्षय तृतीया पर बाल विवाह को रोकने के लिए विशेष प्रबंध किए हैं। इसके लिए विशेष कंट्रोल रूम भी बनाया गया है। सख्त निर्देश दिए गए हैं कि बाल विवाह कानूनी अपराध है और इसमें दो वर्ष का कठोर कारावास और एक लाख रुपए के जुर्माने का भी प्रावधान है। विवाह के समय वधु की आयु 18 वर्ष और वर की आयु 21 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। यदि बाल विवाह होता है तो मैरिज हॉल, टेंट, बैंड बाजा और कैटर्स के साथ साथ विवाह कराने वाले पंडित पर भी केस दर्ज होगा। अक्षय तृतीया के साथ साथ आज भगवान परशुराम जयंती भी है और परशुराम जयंती को लेकर धार जिले में भी उत्साह का वातावरण है। धार के प्रसिद्ध धारेश्वर मंदिर में 101 दंपतियों द्वारा भगवान का अभिषेक किया जा रहा है। इसके बाद शोभा यात्रा भी निकाली जाएगी। वहीं आज ईद का त्यौहार भी धार जिले में पूरे उत्साह और हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। और अब धार जिले की पिछले दिनों की कुछ खास खबरें और विशेष गतिविधियों की बात। धार जिले में रबी की फसलों की कटाई का दौर अब अपने अंतिम चरण में चल रहा है। जिले में इस बार तीन लाख हेक्टेयर क्षेत्र में गेहूं की बोनी की गई थी। जिन स्थानों पर कटाई की जा चुकी है और जहां जिन किसानों के पास पानी की पर्याप्त व्यवस्था है, वे अब गर्मी की फसल भी लगा रहे हैं। अब तक 5200 हेक्टेयर क्षेत्र में मक्का और मूंग आदि की बोनी भी कर दी गई है। कृषि विभाग ने किसानों को सलाह दी है कि वे आगामी फसल की अच्छी उत्पाद के लिए गहरी जुताई करें। इस बार धार जिले में गेहूं का बम्पर उत्पादन हुआ है और किसान बड़ी संख्या में अपनी उपज लेकर मंडियों में पहुंच रहे हैं, जहां उन्हें अच्छा दाम भी मिल रहा है। शासन द्वारा समर्थन मूल्य पर गेहूं उपार्जन के लिए बनाए गए छिहत्तर केंद्रों में भी किसान अपने गेहूं की बिक्री कर रहे हैं। इन केंद्रों से जिले में अब तक एक लाख तीस हजार मीट्रिक टन गेहूं की खरीदी की जा चुकी है और पंचानवे प्रतिशत गेहूं का परिवहन भी किया जा चुका है। साथ ही किसानों को अब तक 133 करोड़ रुपए का भुगतान भी किया जा चुका है। धार जिले में रबी सीजन वर्ष 2022-23 में चना और मसूर का भी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर नौ उपार्जन केंद्रों में उपार्जन किया जा रहा है, जो इकतीस मई तक किया जाएगा। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI की कौशल भारत सशक्त भारत की परिकल्पना को साकार करने वाली केंद्र सरकार की महती योजना प्रधानमंत्री अप्रेंटिसशिप मेले का आयोजन गत दिनों धार जिला मुख्यालय स्थित शासकीय आईटीआई में हुआ। मेले में नियोक्ता के रूप में औद्योगिक क्षेत्र की छह प्रतिष्ठित कंपनियां आईं, जिनके द्वारा साक्षात्कार के माध्यम से कुल 36 प्रतिभागियों का चयन किया गया। राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा धार जिले में 18 से 24 अप्रैल तक विशेष नशा मुक्ति सप्ताह का आयोजन किया जा रहा है। नशा मुक्ति अभियान अंतर्गत धार में कार्यशाला और व्याख्यान माला सहित अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। शासकीय पोस्ट मैट्रिक पिछड़ा वर्ग बालक छात्रावास पर नशे के दुष्प्रभाव से संबंधित स्लोगन, चित्रकला और लघुकथा आदि पर केंद्रित विशेष प्रतियोगिताएं आयोजित की गईं। इस अवसर पर जिला नशा मुक्ति अभियान के नोडल अधिकारी डॉक्टर संजय भंडारी द्वारा उपस्थित छात्रों को नशे से होने वाले दुष्प्रभावों की जानकारी दी गई।
गत दिनों मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने धार जिले के ग्राम राला मंडल में पहुंचकर हाल ही में हुए सड़क हादसे में एक किसान और उनके बेटे सहित दो अन्य लोगों की मृत्यु पर शोक संवेदना व्यक्त कर परिवार को ढांढस बंधाया। मुख्यमंत्री ने मृतकों के परिजनों को चार चार लाख रुपए की आर्थिक सहायता भी प्रदान की। धार जिले में भोज शोध संस्थान द्वारा संचालित श्रद्धालय वृद्धाश्रम को आईएसओ प्रमाणन से नवाजा गया है। भोज शोध संस्थान को क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम का प्रमाणन प्राप्त हुआ है। धार क्षेत्र में ऐसी उपलब्धि हासिल करने वाला भोज शोध संस्थान पहला संस्थान है। धार जिला जेल को तीन अलग अलग श्रेणी के अवार्ड प्राप्त हुए हैं। सम्मानों की ही श्रेणी में गत दिनों विश्व ब्राह्मण समाज संघ द्वारा धार के समाज सेवी समंदर सिंह पटेल को अटल गौरव सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया। धार पुलिस अधीक्षक मनोज कुमार सिंह के नेतृत्व में साइबर क्राइम ब्रांच और नौगांव थाना पुलिस ने अवैध कट्टे की तस्करी करने वाले एक गिरोह का पर्दाफाश कर गिरोह के एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है और उसके पास से एक दर्जन अवैध देसी कट्टे की बरामदगी की है। इसके साथ ही DHAR ZILE KI CHITTHI समाप्त हुई।